अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम गो थ्रू करने जा रहे हैं tenth right, child right to read का। अब ये आखिरी राइट बहुत ही फंडामेंटल और इम्पॉर्टेंट राइट है। सबसे पहले हमें इस राइट को इकट्ठे पढ़ना है कि ये है क्या। Benefited from the financial and material resources of government, agencies and organizations that support reading and writing instruction. तो आप इसको पढ़ने के बाद समझ गए होंगे कि ऊपर मौजूद जितने भी राइट्स हैं वो बच्चों तक नहीं पहुंच सकते जब तक कि हमारी रियासत की और Agencies की जो कि काम कर रही हैं, सोशल Agencies हैं, गवर्नमेंट हैं, नॉन गवर्नमेंट हैं, उनकी हमें कॉन्टीन्यूस फाइनेंशियल सपोर्ट ना मिले उन लोगों को जो बच्चों के लिए इन हकूक़ को फीजिबल बना रहे हैं और पॉसिबल बना रहे हैं। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ हमें ये समझने की है कि जिस वक्त पूरी दुनिया में हमारा स्कूल करिकुलम और Instruction, उसका की फोकस जो है वो बुनियादी तौर पे रीडिंग स्किल्स को डेवलप करने पे है, जो लिटरेसी का वेरी फंडामेंटल पॉइंट है, जो शुरू ही रीडिंग से होता है। सो uh, किस तरीके से रीडिंग लिटरेसी का हिस्सा है और दुनिया में ये थ्रू आउट डिफरेंट किस्म की कॉन्फ्रेंसेस में एक्नॉलेज होता रहा, इसको हम गो थ्रू करते हैं। सो here 1946 में यूनेस्को में आ, इस चीज़ को एक्नॉलेज किया गया कि reading literacy as one of its core mission. UNESCO का कोर मिशन है कि रीडिंग लिटरेसी को डेवलप किया जाए। सो, हम ये जानते ही हैं कि लिटरेसी में सिर्फ रीडिंग ही नहीं आती, आ, आपके न्यूमेरिकल स्किल्स भी आती हैं, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स भी आती हैं, आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स भी आती हैं, आपकी क्रिटिकल थिंकिंग भी आती हैं, पर reading is actually the very important factor. 1948 में United Nation Universal Declaration of Human Right में भी इसको ना सिर्फ हक तसव्वुर किया गया है तमाम लोगों का कि तमाम लोगों को रीडिंग आनी चाहिए, चाहे वो बच्चे हों, चाहे वो एडल्ट्स हों, चाहे वो यूथ हो, चाहे उससे ज़्यादा उम्र के लोग हों, ये उनका फंडामेंटल राइट है। और यही डिक्लेरेशन हमें 1975 में भी नज़र आती है कि ये हमारा फंडामेंटल ह्यूमन राइट है। उसके अलावा ये हमें Declaration on Education for All 1990 में भी नज़र आती है कि लिटरेसी स्किल्स, हमारी ओरल स्किल्स और हमारी मैथमेटिकल न्यूमेरिकल स्किल्स जो हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, ये हमारी लाइफ स्किल्स हैं जो बच्चों को, जो एडल्ट्स को, जो यूथ को इस काबिल करते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी को मीनिंगफुल तरीके से जी सकें, अपने आने वाले रोज़मर्रा मसाइल को हल कर सकें। ये उनकी सपोर्ट है उनकी लाइफ लॉन्ग जर्नी में, ये एक उनका फंडामेंटल राइट है। और 2015 में यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर इसको दोबारा से इन्फोर्स किया गया कि it is a fundamental human right.
तो we have a data over here, more than seven decades, हमें सत्तर साल से ऊपर हो गए हैं इंटरनेशनल Agencies को, यूनाइटेड नेशंस को इस चीज़ को देखते हुए कि वो नेशनल गवर्नमेंट्स जो हैं आ, उनको ये एक कमिटमेंट पे लेके आ रहे हैं। तो मोर देन सेवेंटी ईयर दुनिया की गवर्नमेंट इस कमिटमेंट के ऊपर है कि वो क्या करेंगी, they are committed to making reading an international goal and begin systematic support to government and non government organisation. किस चीज़ के लिए? Financial सपोर्ट के लिए, मटीरियल रिसोर्सेज की सपोर्ट के लिए, ताकि हम लिटरेसी की एडवोकेसी कर सकें, उसके लिए हम एम्पावरमेंट कर सकें, उसके लिए हमारे पास प्लानिंग की चीज़ें मौजूद होनी चाहिए और उसके लिए हमें पैसा और रिसोर्सेज, मटीरियल रिसोर्सेज दोनों की ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? इसकी सबसे अहम चीज़ को समझने के लिए हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है। Between 25 to 50% of school age children who live in low income countries do not learn the basics of reading. वो स्कूल जाते हैं, वो वहाँ पढ़ते हैं, लेकिन वो रीडिंग नहीं कर पाते। उसकी सबसे अहम बड़ी वजह ये होती है कि जो हमारे developing countries, under developing countries में हमारी जो पॉलिसी मेकिंग होती है और जो हम एजुकेशन को बजट एलोकेट करते हैं, उसके अंदर हमें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। उसमें हमारी सिंसेरिटी शामिल नहीं होती कि इन बच्चों तक ये हकूक़ पहुंच सकें। जो उनको Financial सपोर्ट इन हकूक़ को उन तक पहुंचने के लिए चाहिए, जो मटीरियल सपोर्ट चाहिए, उसके लिए हमारे पास बजट में इतने पैसे एलोकेटेड नहीं होते। It is a greater problem for the children and families, specially अगर ऐसी फैमिलीज़, ऐसे बच्चे जो कि ऐसे स्कूल्स में स्टक हो जाएं जो इनएफिशिएंट हैं, जहाँ टीचर्स ट्रेन नहीं हैं, आज जहाँ पे अच्छा मटीरियल लाइब्रेरी अवेलेबल नहीं है, जो रिसोर्स लेस स्कूल हैं। और किन बच्चों के लिए प्रॉब्लम है? उन तमाम हंड्रेड मिलियन बच्चों के लिए जो अभी तक स्कूल में एंटर ही नहीं हुए, और बहुत से ऐसे बच्चों के लिए जो मार्जिनलाइज हैं, मार्जिनलाइज पॉपुलेशन से बिलोंग करते हैं, लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस की फैमिली से बिलोंग करते हैं, और मोस्टली ऐसे बच्चे हमारी मिडल और लो इनकम कंट्रीज़ में हैं, अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ में मौजूद हैं या डेवलपिंग कंट्रीज़ में मौजूद हैं। लर्निंग हमारा एक डेवलपमेंटल एजेंडा है। ह्यूमन डेवलपमेंट में लर्निंग एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। So poor and marginalised children must learn. उन तक हमने आ, ये फैसिलिटीज़ पहुंचानी है, उन्हें हमने रीडिंग पे लाना है, ये उनका हक है ताकि वो एक अच्छी मीनिंगफुल ज़िंदगी, एक प्रोडक्टिव ज़िंदगी गुजार सकें। आ, इसके लिए हमें फिस्कल और मटीरियल सपोर्ट प्रोवाइड करनी है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि मार्जिनलाइज हैं, जो वल्नरेबल हैं, ऐसी पॉपुलेशन जिन तक ये रिसोर्सेज पहुंचना आसान नहीं है या वो खुद से अपने बच्चों के लिए इन रिसोर्सेज को नहीं प्रोड्यूस कर सकते। The right to read remain as international and national goal.
Uh, the policymaker, researchers and practitioner must work together to address and correct inequalities. ये जो इनइक्वालिटीज़ हैं, गरीब बच्चों तक इन रिसोर्सेज का ना पहुंचना, रियासत का उन्हें ओन ना करना या उन तक रिसोर्सेज के पहुंचने के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट या मटेरियल सपोर्ट ना पहुंचाना, उनको एड्रेस करना पॉलिसी मेकर्स का भी काम है, रिसर्चर्स का भी काम है, हम टीचर्स का भी काम है। So we need to be aware about it, we need to do something about it. और इसके लिए हमें एक्टिव होना और इस पॉलिसी मेकिंग का और इस एक्शन का हिस्सा होना ज़रूरी है। आ, उसकी सबसे अहम वजह आपके सामने है, क्योंकि हमारी फ्यूचर जनरेशन इसी के ऊपर डिपेंडेंट है, उनका पूरा मुस्तकबिल उनकी लिटरेसी स्किल के ऊपर डिपेंडेंट है। ये एक बहुत अहम राइट है जो हम अपने फ्यूचर जनरेशन से नहीं छीन सकते, इस जनरेशन से नहीं छीन सकते, क्योंकि उसका फ्यूचर इस पर कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है।